नमस्कार बच्चों, आज का हमारा इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि लेखिका की अपने पिता से वैचारिक टकराहट को अपने शब्दों में लिखिए। लेखिका के पिता के व्यक्तित्व और विचारधारा में विरोधाभास स्पष्ट रूप में देखा जा सकता था। एक और वे आधुनिकता के समर्थक थे। वे औरतों को रसोई तक या घर की चारदीवारी तक सीमित नहीं रखना चाहते थे। उनके अनुसार औरतों को अपनी प्रतिभा और क्षमता का प्रयोग घर के बाहर के कार्यों में भी करना चाहिए, इससे उन्हें यश व सम्मान मिलेगा। किंतु साथ ही वे यह भी सहन नहीं करते थे कि लड़कियां लड़कों के साथ मिलकर स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लें। वे नारी की स्वतंत्रता को घर की चारदीवारी से दूर नहीं देखना चाहते थे। किंतु लेखिका के लिए पिताजी की सीमाओं में बंधना बहुत कठिन था, इसलिए लेखिका की अपने पिताजी से वैचारिक टकराहट रहती थी। दूसरा हमारा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि लेखिका के व्यक्तित्व पर किन-किन व्यक्तियों का किस रूप में प्रभाव पड़ा। लेखिका की रचना EK KAHAANI यह भी को पढ़कर पता चलता है कि उनके व्यक्तित्व पर उनके पिताजी और प्राध्यापिका शीला अग्रवाल का प्रभाव पड़ा था। लेखिका के व्यक्तित्व में अच्छी बुरी आदतें उनके पिताजी के जीवन से आई हैं। उन्होंने लेखिका की तुलना उनकी बड़ी बहन के साथ करके हीन भावना पैदा की, जिसकी शिकार वह आज तक हैं। उन्होंने उन्हें शक्की व विद्रोही बनाया। लेखिका को देश प्रेम और समाज के प्रति जागरूक बनाने में भी उनके पिता का सहयोग रहा है। उन्होंने उसे रसोई के कार्यों से दूर रखकर एक प्रबुद्ध एवं निडर व्यक्तित्व बनाया। अतः लेखिका के व्यक्तित्व पर उनके पिता का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है।